C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है।
पाठ दो, Lakh ki Chudiya. पृष्ठ पाँच।
सारे गाँव में बदलू मुझे सबसे अच्छा Aadmi लगता था, क्योंकि वह मुझे सुंदर सुंदर Lakh की गोलियाँ बनाकर देता था। मुझे अपने मामा के गाँव जाने का सबसे बड़ा चाव यही था कि जब मैं वहाँ से लौटता था तो मेरे पास ढेर सारी गोलियाँ होती, रंग बिरंगी गोलियाँ जो किसी भी बच्चे का मन मोह लें।
वैसे तो मेरे मामा के गाँव का होने के कारण मुझे बदलू को बदलू मामा कहना चाहिए था, परंतु मैं उसे बदलू मामा न कहकर बदलू काका कहा करता था, जैसा कि गाँव के सभी बच्चे उसे कहा करते थे। बदलू का मकान कुछ ऊँचे पर बना था। मकान के सामने बड़ा सा सहन था, जिसमें एक पुराना नीम का वृक्ष लगा था। उसी के नीचे बैठकर बदलू अपना काम किया करता था। बगल में भट्टी दहकती रहती, जिसमें वह Lakh पिघलाया करता। सामने एक लकड़ी की चौखट पड़ी रहती, जिस पर Lakh के मुलायम होने पर वह उसे सलाह के समान पतला करके चूड़ी का आकार देता। पास में चार छह विभिन्न आकार की बेलननुमा मुंगेरियाँ रखी रहती, जो आगे से कुछ पतली और पीछे से मोटी होती। Lakh की चूड़ी का आकार देकर वह उन्हें मुंगेरियों पर चढ़ाकर गोल और चिकना बनाता और तब एक एक कर पूरे हाथ की Chudiya बना चुकने के पश्चात वह उन पर रंग करता।
बदलू यह कार्य सदा ही एक मचिये पर बैठकर किया करता था, जो बहुत ही पुरानी थी। बगल में ही उसका हुक्का रखा रहता, जिसे वह बीच बीच में Pita रहता। गाँव में मेरा दोपहर का समय अधिकतर बदलू के पास बीतता। वह मुझे लला कहा करता और मेरे पहुँचते ही मेरे लिए तुरंत एक मचिया मंगा देता। मैं घंटों बैठे बैठे उसे इस प्रकार Chudiya बनाते देखता रहता। लगभग रोज ही वह चार छह जोड़े Chudiya बनाता। पूरा जोड़ा बना लेने पर वह उसे बेलन पर चढ़ाकर कुछ क्षण चुपचाप देखता रहता, मानो वह बेलन न होकर किसी नववधू की कलाई हो।
बदलू मनिहार था। Chudiya बनाना उसका पैतृक पेशा था और वास्तव में वह बहुत ही सुंदर Chudiya बनाता था। उसकी बनाई हुई चूड़ियों की खपत भी बहुत थी। उस गाँव में तो सभी स्त्रियाँ उसकी बनाई हुई Chudiya पहनती ही थीं, आसपास के गाँव के लोग भी उससे Chudiya ले जाते थे। परंतु वह कभी भी चूड़ियों को पैसों से बेचता न था। उसका अभी तक वस्तु विनिमय का तरीका था और लोग अनाज के बदले उससे Chudiya ले जाते थे। बदलू स्वभाव से बहुत सीधा था। मैंने कभी भी उसे किसी से झगड़ते नहीं देखा।
हाँ, शादी विवाह के अवसरों पर वह अवश्य जिद पकड़ जाता था। जीवन भर चाहे कोई उससे मुफ़्त Chudiya ले जाए, परंतु विवाह के अवसर पर वो सारी कसर निकाल लेता था। आखिर सुहाग के जोड़े का महत्व ही और होता है। मुझे याद है, मेरे मामा के यहाँ किसी लड़की के विवाह पर जरा सी किसी बात पर बिगड़ गया था और फिर उसको मनाने में लोहे लग गए थे। विवाह में इसी जोड़े का मूल्य इतना बढ़ जाता था कि उसके लिए उसकी घरवाली को सारे वस्त्र मिलते, ढेरों अनाज मिलता, उसको अपने लिए पगड़ी मिलती और रुपए जो मिलते सो अलग। पृष्ठ सात।
यदि संसार में बदलू को किसी बात से चिढ़ थी तो वह थी कांच की चूड़ियों से। यदि किसी भी स्त्री के हाथों में उसे कांच की Chudiya दिख जाती तो वह अंदर ही अंदर कुड़ उठता और कभी-कभी तो दो चार बातें भी सुना देता। मुझसे तो वह घंटों बातें किया करता। कभी मेरी पढ़ाई के बारे में पूछता, कभी मेरे घर के बारे में और कभी यूँ ही शहर के जीवन के बारे में। मैं उससे कहता कि शहर में सब कांच की Chudiya पहनते हैं तो वह उत्तर देता, शहर की बात और है लला, वहाँ तो सभी कुछ होता है। वहाँ तो औरतें अपने मर्द का हाथ पकड़कर सड़कों पर घूमती भी हैं और फिर उनकी कलाइयाँ नाजुक होती हैं ना। Lakh ki Chudiya पहने तो मोच ना आ जाए।
कभी कभी बदलू मेरी अच्छी खासी खातिर भी करता। जिन दिनों उसकी गाय के दूध होता, वो सदा मेरे लिए मलाई बचाकर रखता। और आम की फ़सल में तो मैं रोज ही उसके यहाँ से दो चार आम खा आता। परंतु इन सब बातों के अतिरिक्त जिस कारण वह मुझे अच्छा लगता, वह यह था कि लगभग रोज ही वह मेरे लिए एक दो गोलियाँ बना देता।
मैं बहुधा हर गर्मी की छुट्टी में अपने मामा के यहाँ चला जाता और एक आध महीने वहाँ रहकर स्कूल खुलने के समय तक वापस आ जाता। परंतु दो तीन बार ही मैं अपने मामा के यहाँ गया होऊँगा, तभी मेरे पिता की एक दूर के शहर में बदली हो गई और एक लंबी अवधि तक मैं अपने मामा के गाँव न जा सका। तब लगभग आठ दस वर्षों के बाद जब मैं वहाँ गया तो इतना बड़ा हो चुका था कि Lakh की गोलियों में मेरी रुचि नहीं रह गई थी। अतः गाँव में होते हुए भी कई दिनों तक मुझे बदलू का ध्यान न आया। इस बीच मैंने देखा कि गाँव में लगभग सभी स्त्रियाँ कांच की Chudiya पहने हैं। विरले ही हाथों में मैंने Lakh ki Chudiya देखी। तब एक दिन सहसा मुझे बदलू का ध्यान हो आया। बात यह हुई कि बरसात में मेरे मामा की छोटी लड़की आँगन में फिसल कर गिर पड़ी और उसके हाथ की कांच की चूड़ी टूटकर उसकी कलाई में घुस गई और उससे खून बहने लगा।
मेरे मामा उस समय घर पर न थे। मुझे ही उसकी मरहम पट्टी करनी पड़ी। तभी सहसा मुझे बदलू का ध्यान हो आया और मैंने सोचा कि उससे मिल आऊँ। अतः शाम को मैं घूमते घूमते उसके घर चला गया। बदलू वहीं चबूतरे पर नीम के नीचे एक खाट पर लेटा था। नमस्ते बदलू काका।
मैंने कहा।
नमस्ते भैया।
उसने मेरी नमस्ते का उत्तर दिया और उठकर खाट पर बैठ गया। परंतु उसने मुझे पहचाना नहीं और देर तक मेरी ओर निहारता रहा।
मैं हूँ जनार्दन काका। आपके पास से गोलियाँ बनवा कर ले जाता था।
मैंने अपना परिचय दिया। बदलू फिर भी चुप रहा। मानो वह अपने स्मृति पटल पर अतीत के चित्र उतार रहा हो और तब वह एकदम बोल पड़ा।
आओ आओ लला, बैठो, बहुत दिन बाद गाँव आए। हाँ, इधर आना नहीं हो सका काका।
मैंने चारपाई पर बैठते हुए उत्तर दिया। पृष्ठ नौ। कुछ देर फिर शांति रही। मैंने इधर उधर दृष्टि दौड़ाई। ना तो मुझे उसकी मचिया ही नज़र आई, ना ही भट्टी।
आजकल काम नहीं करते काका?
मैंने पूछा।
नहीं लला, काम तो कई साल से बंद है। मेरी बनाई हुई Chudiya कोई पूछे तब तो। गांव-गांव में कांच का प्रचार हो गया है।
वह कुछ देर चुप रहा, फिर बोला,
मशीन युग है ना यह लला। आजकल सब काम मशीन से होता है। खेत भी मशीन से जोते जाते हैं और फिर जो सुंदरता कांच की चूड़ियों में होती है, Lakh में कहाँ संभव है। लेकिन कांच बड़ा खतरनाक होता है, बड़ी जल्दी टूट जाता है।
मैंने कहा।
नाजुक तो फिर होता ही है लला।
कहते कहते उसे खांसी आ गई और वह देर तक खांसता रहा। मुझे लगा उसे दमा है। अवस्था के साथ साथ उसका शरीर ढल चुका था। उसके हाथों पर और माथे पर नसें उभर आई थीं। जाने कैसे उसने मेरी शंका भांप ली और बोला,
दमा नहीं है मुझे, फसली खांसी है। यही महीने दो महीने से आ रही है, दस पंद्रह दिन में ठीक हो जाएगी।
मैं चुप रहा। मुझे लगा उसके अंदर कोई बहुत बड़ी व्यथा छिपी है। मैं देर तक सोचता रहा कि इस मशीन युग ने कितने हाथ काट दिए हैं। कुछ देर फिर शांति रही जो मुझे अच्छी नहीं लगी।
आम की फ़सल अब कैसी है काका?
कुछ देर पश्चात मैंने बात का विषय बदलते हुए पूछा।
अच्छी है लला, बहुत अच्छी है।
उसने लहक कर उत्तर दिया और अंदर अपनी बेटी को आवाज़ दी।
अरे रज्जो, लला के लिए आम तो ले आ।
फिर मेरी ओर मुखातिब होकर बोला,
माफ़ करना लला, तुम्हें आम खिलाना भूल गया था। नहीं नहीं काका, आम तो इस साल बहुत खाए हैं।
वाह वाह, बिना आम खिलाए कैसे जाने दूँगा तुमको?
मैं चुप हो गया। मुझे वे दिन याद हो आए जब वो मेरे लिए मलाई बचाकर रखता था। पृष्ठ दस।
गाय तो अच्छी है ना काका?
मैंने पूछा।
गाय कहाँ है लला? दो साल हुए बेच दी, कहाँ से खिलाता?
इतने में रज्जो उसकी बेटी अंदर से एक डलिया में ढेर से आम ले आई।
यह तो बहुत है काका, इतने कहाँ खा पाऊँगा?
मैंने कहा।
वाह वाह,
वह हंस पड़ा।
शहरी ठहरे ना। मैं तुम्हारी उम्र का था तो इसके चौगुने आम एक बखत में खा जाता था। आप लोगों की बात और है।
मैंने उत्तर दिया।
अच्छा बेटी, लला को चार पाँच आम छांट कर दो, सिंदूरी वाले देना। देखो लला, कैसे हैं? इसी साल यह पेड़ तैयार हुआ है।
रज्जो ने चार पाँच आम अंजुली में लेकर मेरी ओर बढ़ा दी। आम लेने के लिए मैंने हाथ बढ़ाया तो मेरी निगाह एक क्षण के लिए उसके हाथों पर ठिठक गई। गोरी गोरी कलाइयों पर Lakh की चूड़ियाँ बहुत ही फब रही थीं। बदलू ने मेरी दृष्टि देख ली और बोल पड़ा।
यही आखिरी जोड़ा बनाया था जमींदार साहब की बेटी के विवाह पर। दस आने पैसे मुझको दे रहे थे। मैंने जोड़ा नहीं दिया। कहा, शहर से ले आओ।
मैंने आम ले लिए और खाकर थोड़ी देर पश्चात चला आया। मुझे प्रसन्नता हुई कि बदलू ने हार कर भी हार नहीं मानी थी। उसका व्यक्तित्व कांच की चूड़ियों के जैसा न था कि आसानी से टूट जाए।
कामतानाथ।
प्रश्न अभ्यास।
कहानी से।
एक, बचपन में लेखक अपने मामा के गाँव चाव से क्यों जाता था और बदलू को बदलू मामा न कहकर बदलू काका क्यों कहता था? पृष्ठ ग्यारह।
दो, वस्तु विनिमय क्या है? विनिमय की प्रचलित पद्धति क्या है?
तीन, मशीनी युग ने कितने हाथ काट दिए हैं? इस पंक्ति में लेखक ने किस व्यथा की ओर संकेत किया है?
चार, बदलू के मन में ऐसी कौन सी व्यथा थी जो लेखक से छिपी न रह सकी?
पाँच, मशीनी युग से बदलू के जीवन में क्या बदलाव आया?
कहानी से आगे।
एक, आपने मेले बाजार आदि में हाथ से बनी चीज़ों को बिकते देखा होगा। आपके मन में किसी चीज़ को बनाने की कला सीखने की इच्छा हुई हो और आपने कोई कारीगरी सीखने का प्रयास किया हो तो उसके विषय में लिखिए।
दो, Lakh की वस्तुओं का निर्माण भारत के किन किन राज्यों में होता है? Lakh से चूड़ियों के अतिरिक्त क्या क्या चीज़ें बनती हैं? ज्ञात कीजिए।
अनुमान और कल्पना।
एक, घर में मेहमान के आने पर आप उसका अतिथि सत्कार कैसे करेंगे?
दो, आपको छुट्टियों में किसके घर जाना सबसे अच्छा लगता है? वहाँ की दिनचर्या अलग कैसे होती है? लिखिए।
तीन, मशीनी युग में अनेक परिवर्तन आए दिन होते रहते हैं। आप अपने आसपास से इस प्रकार के किसी परिवर्तन का उदाहरण चुनिए और उसके बारे में लिखिए।
चार, बाजार में बिकने वाले सामानों के डिजाइनों में हमेशा परिवर्तन होता रहता है। आप इन परिवर्तनों को किस प्रकार देखते हैं? आपस में चर्चा कीजिए।
पाँच, हमारे खान पान रहन सहन और कपड़ों में भी बदलाव आ रहा है। इस बदलाव के पक्ष विपक्ष में बातचीत कीजिए और बातचीत के आधार पर लेख तैयार कीजिए। भाषा की बात।
पृष्ठ बारह। एक, बदलू को किसी बात से चिढ़ थी तो कांच की चूड़ियों से, और बदलू स्वयं कहता है, जो सुंदरता कांच की चूड़ियों में होती है, Lakh में कहाँ संभव है। ये पंक्तियाँ बदलू की दो प्रकार की मनोदशाओं को सामने लाती है। दूसरी पंक्ति में उसके मन की पीड़ा है। उसमें व्यंग भी है। हारे हुए मन से या दुखी मन से अथवा व्यंग में बोले गए वाक्यों के अर्थ सामान्य नहीं होते। कुछ व्यंग्य वाक्यों को ध्यानपूर्वक समझकर एकत्र कीजिए और उनके भीतरी अर्थ की व्याख्या करके लिखिए।
दो, बदलू कहानी की दृष्टि से पात्र है और भाषा की बात व्याकरण की दृष्टि से संज्ञा है। किसी भी व्यक्ति, स्थान, वस्तु, विचार अथवा भाव को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा को तीन भेदों में बांटा गया है। क, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जैसे लला, रज्जो, आम, कांच, गाय इत्यादि। ख, जातिवाचक संज्ञा, जैसे चरित्र, स्वभाव, वज़न, आकार आदि द्वारा जानी जाने वाली संज्ञा। ग, भाववाचक संज्ञा, जैसे सुंदरता, नाजुक, प्रसन्नता इत्यादि जिसमें कोई व्यक्ति नहीं है और न आकार या वज़न, परंतु उसका अनुभव होता है। पाठ से तीनों प्रकार की संज्ञाएँ चुनकर लिखिए।
तीन, गाँव की बोली में कई शब्दों के उच्चारण बदल जाते हैं। कहानी में बदलू वक्त, समय को बखत, उम्र, वय आयु को उम्र कहता है। इस तरह के अन्य शब्दों को खोजिए जिनके रूप में परिवर्तन हुआ हो, अर्थ में नहीं।
शब्दार्थ, चाव,
चाह, रुचि, तीव्र इच्छा।
सलाख,
सलाई, धातु की छड़।
मुंगरी,
गोल, मुठियादार लकड़ी जो ठोकने पीटने के काम आती है।
पैतृक,
पूर्वजों का पिता से प्राप्त या पुश्तैनी।
खपत,
माल की बिक्री।
वस्तु विनिमय,
पैसों से न खरीदकर एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु लेना।
कसर,
घाटा पूरा करना, कमी।
नाजुक,
कोमल।
पगड़ी,
सिर पर लपेटकर बांधा जाने वाला लंबा कपड़ा, पाग।
मरहम पट्टी,
जख्म का इलाज, घाव पर दवा लगाकर पट्टी बांधना।
मचिया,
बैठने के उपयोग में आने वाली सुतली आदि से बुनी छोटी चौकोर खाट।
मुखातिब,
देखकर बात करना।
डलिया,
बाँस का बना एक छोटा पात्र।
फबना।
सजना, शोभा देना। अभी आप सुन रहे थे पाठ दो, Lakh ki Chudiya. प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.